Hello everyone, welcome back. This is Rohini Puri और आज बच्चों हम करने लगे हैं class 11 अकाउंट्स का चैप्टर नंबर वन। जैसे कि आप सब जानते हैं कि ये थ्योरी का चैप्टर है, इंट्रोडक्शन टू Accounting. इसको अब मैं कुछ वीडियोस में कवर करूंगी, तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Accounting की। हमने देखिए चैप्टर का नाम पढ़ा इंट्रोडक्शन टू Accounting, तो नेचुरल बात है बच्चे कि इसमें हम सब कुछ पढ़ेंगे, Accounting के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो जब आप किसी चीज के बारे में पढ़ना शुरू करते हो तो सबसे पहले क्या पढ़ते हो कि ये चीज है क्या, इसका मतलब क्या है, ठीक है। तो बेसिकली मैं आपको बताऊंगी जो Accounting है बच्चे ये क्या है, ये लैंग्वेज है, ठीक है। Accounting is an language. ये लैंग्वेज है किसकी लैंग्वेज? बिजनेस की लैंग्वेज। सो इसीलिए आप सोच सकते हो कि ये जो चैप्टर है ये पढ़ना कितना इंटरेस्टिंग होगा, कितना इंपॉर्टेंट होगा आप सबके लिए, क्योंकि आप अकाउंट्स की दुनिया में आ रहे हो, ठीक है ना। प्लस वन में जब अकाउंट्स आता है हम सबके लिए नया नया होता है, तो इसको समझने के लिए हमें ये चैप्टर जरूर पढ़ना चाहिए, Accounting. सो Accounting क्या है? लैंग्वेज ऑफ बिजनेस, बिजनेस की लैंग्वेज है। हम इंग्लिश सीखते हैं, हिंदी सीखते हैं, पंजाबी सीखते हैं, और Accounting भी क्या है, एक लैंग्वेज है। सो अकाउंट्स को सीखने के लिए आपको ये Accounting जो लैंग्वेज है इसको सीखना जरूरी है। तो अगर कोई आपसे बोले कि वन लाइन में Accounting क्या होता है, तो आप क्या बोलोगे? Accounting is a language of business, ठीक है। अब इसके मीनिंग की तरफ चलते हैं बच्चे। जो Accounting है बेसिकली इसको एक प्रोसेस मानते हैं। एंड एक चीज याद रखना, कोई भी चीज अगर प्रोसेस है इसका मतलब है कि उसके अंदर कुछ स्टेप्स आएंगे, ठीक है, कुछ स्टेजेस आएंगे जिनके थ्रू ये जो प्रोसेस है ये बनता है। प्रोसेस का मतलब ही क्या है कि इसमें बहुत सारे स्टेप्स होंगे, लाइक पहला step, second step, third step, हर स्टेप पे आप कुछ ना कुछ करोगे और स्टेप बाय स्टेप करते करते आप आगे जाओगे। सो प्रोसेस का मतलब यहां से समझो, ठीक है। Accounting को प्रोसेस बोल दिया, इसका मतलब क्या है कि Accounting जब आप प्रैक्टिकली करोगे ना, उसमें क्या आएंगे, कुछ स्टेप्स आएंगे। प्रोसेस का मतलब ही क्या है कि इसमें क्या आएंगे, कुछ स्टेप्स आएंगे, ठीक है। और वो कौन कौन से स्टेप्स होंगे, तो ये देखिए आप सबके सामने मैंने लिखा है। सबसे पहले जब आप Accounting को शुरू करोगे, जो पहला स्टेप आता है बच्चे वो क्या आता है, आइडेंटिफाइंग। पहला स्टेप क्या आता है बच्चे, आइडेंटिफाइंग। Now identifying का मतलब क्या होता है, आपको सबसे पहले बच्चे ये आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन सी ट्रांजैक्शन जो है वो बिजनेस ट्रांजैक्शन है। जैसे कि आप सब जानते हैं, हमने जब Accounting टर्म्स वाला टॉपिक किया था उसके अंदर हमने Accounting टर्म्स में बिजनेस ट्रांजैक्शंस टर्म जो थी वो अच्छे से पढ़ी थी और उसी से हमने अकाउंट्स को शुरू किया था।
तो सबसे पहले बच्चे आपको आइडेंटिफाई करना होगा, क्या आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी ट्रांजैक्शन जो है वो बिजनेस ट्रांजैक्शन है। बहुत सारी ट्रांजैक्शंस होती हैं, ठीक है, और आप सब जानते हैं कि आपको सिर्फ वो वाली ट्रांजैक्शंस को लेना है जो बिजनेस में हो रही हैं, जो मनी में हो रही है, मनी के टर्म्स में आ रही है, जैसे गुड्स परचेज करना, एसेट परचेज करना, ठीक है। तो ऐसी ट्रांजैक्शंस को आपने इसमें क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। एंड एक और चीज होती है, पता नहीं आपके, अ, बुक में है कि नहीं, आइडेंटिफिकेशन में ना हमने एक चीज और देखनी होती है, कोई भी चीज या तो क्या होगा ट्रांजैक्शन होगा, या तो क्या होगा इवेंट होगा। ये भी हमें आइडेंटिफाई करना होता है कि ये जो लाइन लिखी है ये क्या है, क्या ये ट्रांजैक्शन है या ये इवेंट है। तो इसीलिए यहाँ पे बच्चे आपको ये मतलब पता होना बहुत जरूरी है that what is the difference between transaction and event. Event और ट्रांजैक्शन में क्या डिफरेंस होता है, तो मैं आपको एक शॉर्ट में बता देती हूँ, ठीक है। जो ट्रांजैक्शन होती है वो क्या होती है, जिसको आप बुक्स में रिकॉर्ड कर रहे हो, ठीक है, पूरा साल आपने जो जो बिजनेस में एक्टिविटीज की हैं वो क्या है, वो ट्रांजैक्शंस है। अब इवेंट क्या होता है, इवेंट होता है बच्चे जैसे आपने पूरा साल बिजनेस किया तो अल्टीमेटली क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, मतलब एक रिजल्ट निकलता है ना, अगर हमने, आ, पूरा साल बिजनेस किया तो क्या रिजल्ट निकला उसका, आपको at the end of the year क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। सो जो हैपनिंग होती है, जो रिजल्ट होता है ट्रांजैक्शंस का, उसको क्या बोल देते हैं, इवेंट बोल देते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमने पूरा साल बिजनेस किया, ठीक है, बिजनेस करने के बाद लास्ट में अल्टीमेटली बच्चे हमने प्रॉफिट कमाया या लॉस हम, हमारा हो गया, तो ये क्या, ये इवेंट है, प्रॉफिट लॉस, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि ट्रांजैक्शन और इवेंट्स को हमने किसके अंदर आइडेंटिफाई करना है, पहले स्टेप के अंदर, जिसका नाम ही क्या है, आइडेंटिफाई, ठीक है, आइडेंटिफिकेशन करना। सो Accounting में कहने का मतलब है कि हम वो वाले ट्रांजैक्शंस को, इवेंट्स को रिकॉर्ड करेंगे जो फाइनेंशियल नेचर के होंगे। मतलब ट्रांजैक्शंस भी आपने फाइनेंशियल नेचर की रिकॉर्ड करनी है, इवेंट्स भी आपने फाइनेंशियल नेचर के रिकॉर्ड करने हैं। दोनों चीजें फाइनेंशियल नेचर की होनी जरूरी है। क्लियर है, ठीक है। आइडेंटिफाई करने के बाद अब जब आपने, आ, फाइनल कर लिया कि ये वाले ट्रांजैक्शंस जो हैं वो बिजनेस ट्रांजैक्शंस हैं या ये वाले इवेंट्स हैं जो फाइनेंशियल नेचर के हैं, इसके बाद बच्चे जो सेकंड स्टेप आता है ना, वो क्या आता है, मेजरिंग करना। Now measuring का मतलब क्या होता है, मेजरमेंट करना। किस चीज का मेजरमेंट करोगे आप इसमें, मनी वाली जो टर्म्स होंगी या you can say कि जो Accounting है, हमने जो उसमें ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड किया है, हम उनको मेजर करेंगे और वो ट्रांजैक्शंस को ही लेंगे जो मनी की टर्म्स में आ सकती हैं, जो मनी की टर्म्स में एक्सप्रेस होती हैं, ठीक है। मनी जरूरी है, जो ट्रांजैक्शन मॉनेटरी टर्म्स में नहीं आती है हम उसको रिकॉर्ड ही नहीं करते हैं। तो पहले रिकॉर्डिंग से पहले कौन सा स्टेप आता है, इसीलिए मेजरिंग, कि आप देख लो कौन कौन सी ट्रांजैक्शन जिनको आप मेजर कर सकते हो इन टर्म्स ऑफ मनी, ठीक है, उनको देख लो।
मेजरमेंट करने के बाद नेक्स्ट थर्ड स्टेप क्या आता है? रिकॉर्डिंग करना। अब जब हमने देख लिया कि ये वाली ट्रांजैक्शंस या ये वाले इवेंट्स बिजनेस ट्रांजैक्शंस या बिजनेस इवेंट्स हैं, उसके बाद हमने मेजर कर लिया था कि ये ये इसमें से मनी की टर्म्स में एक्सप्रेस हो रहे हैं। उसके बाद आपको क्या करना है? रिकॉर्ड करना है। ना रिकॉर्डिंग हमने क्या करना है? ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना है। और बच्चे आपको बता दूं, हम जो रिकॉर्डिंग करते हैं ना, ठीक है, यहाँ पे हम कौन सी रिकॉर्डिंग की बात करें? प्राइमरी रिकॉर्डिंग की। कौन सी रिकॉर्डिंग की? प्राइमरी रिकॉर्डिंग। मैं आपको बता देती हूँ, दो तरह की रिकॉर्डिंग होती है, एक होती है प्राइमरी, एक होती है सेकेंडरी। लेकिन अभी जब मैं रिकॉर्डिंग की बात कर रही हूँ तो मैं सबसे पहले प्राइमरी रिकॉर्डिंग मतलब होता है जब आप, अ, ट्रांजेक्शन्स को सबसे पहले बार रिकॉर्ड कर रहे हो, ठीक है, पहली बारी में रिकॉर्ड कर रहे हो, वो होता है आपका प्राइमरी रिकॉर्डिंग। तो रिकॉर्डिंग में कौन सी रिकॉर्डिंग की बात कर रहे हैं? प्राइमरी रिकॉर्ड्स, पहली बार जब आप रिकॉर्ड करोगे तो इसके अंदर आपने जो पढ़ा होगा जर्नल चैप्टर पढ़ा है, वो आता है, ठीक है, जर्नल एंट्री, या आप इसमें दूसरी चीज क्या बोल सकते हो, सब्सिडरी बुक्स। तो ये इसमें चीजें आती हैं। ये दोनों पॉइंट्स किसमें आएंगे? प्राइमरी रिकॉर्डिंग में आएंगे, ठीक है। ट्रांजैक्शंस की रिकॉर्डिंग करनी है तो कैसे होंगी? या तो पहले सब्सिडरी बुक्स जो इसके अंदर नहीं आती उसकी ट्रांजैक्शन जर्नल एंट्री में कर देंगे। इस तरीके से आपने ये तीन स्टेप्स जो है वो कर लेने हैं। अब इसके बाद तीन स्टेप्स के बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो कौन सा आता है? Fourth step which is classifying, classify करना। अब ये क्लासिफिकेशन में बच्चे आप क्या कर रहे हो, ये सेकेंडरी रिकॉर्डिंग इसमें आ रही है। इसमें क्या आ रही है? सेकेंडरी रिकॉर्डिंग। अभी क्या होता है मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ, इसमें आ रही है सेकेंडरी रिकॉर्डिंग। ये क्या होता है, इसमें आप क्या करते हो, इसमें आप बनाते हो लेजर, ठीक है, क्या बनाते हो? लेजर बनाते हो बच्चे। तो ये आपका आ गया फोर्थ स्टेप। आपने जर्नल एंट्री पास करने के बाद, सब्सिडरी बुक्स बनाने के बाद क्या करना है, लेजर पोस्टिंग करनी होती है, ठीक है। उसके बाद आप क्या करते हो, समराइज करते हो। समराइज का मतलब क्या होता है, इसमें आप क्या करते हो, इसमें आप, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, ट्रायल बैलेंस बनाते हो, टीबी लिख दिया, ट्रायल बैलेंस बनाते हो, ठीक है। ट्रायल बैलेंस बना के क्या करोगे, इसके बाद क्या करोगे, पी एंड एल अकाउंट बनाओगे, पी एंड एल के बाद क्या बनाओगे, बैलेंस शीट बनाओगे। तो अलग अलग अकाउंट्स बन रहे हैं। समराइज करने का मतलब क्या है, सारी ट्रांजेक्शन्स को समरी, मतलब समरी की फॉर्म में रख दिया कि सीधा आप इसको पढ़ो, बैलेंस शीट देखो, आपको पता लग जाए कि बिजनेस में क्या हो रहा है, बिजनेस का फायदा हो रहा है, बिजनेस का लॉस हो रहा है, क्या हो रहा है। हमें एक एक एंट्री उठा के, एक एक ट्रांजेक्शन उठा के नहीं देखना पड़ेगा बच्चे, अगर आपने इसकी समरी बनाई होगी। समरी बनानी होती है, जैसे चैप्टर के एंड में, आ, हम स्कूल टाइम पे करते होते हैं ना, मतलब कि चैप्टर है बहुत बड़ा, तो इतना बड़ा चैप्टर कौन पढ़े, हम क्या करते हैं उसकी समरी पढ़ लेते हैं। तो समरी पढ़ के हमें पता लग जाता है कि चैप्टर के अंदर है क्या, है ना। तो ऐसे ही बिजनेस में भी क्या होता है, समरी तैयार होती है, ठीक है। समरी में क्या क्या आ रहा है, trial balance, profit and loss account, balance sheet, तो ये सब चीजें बनती हैं इसमें। इसको देख के आप पता लगा सकते हो कि बिजनेस में क्या हाल है, ठीक है। तो ये आपका आता है फिफ्थ स्टेप, समराइज करना।
सिक्स्थ स्टेप में क्या आता है? एनालाइज करना और इंटरप्रिटेशन करना। Now analyse का मतलब क्या होता है? अंडरस्टैंड करना, ठीक है। आपने अभी जो समरी बनाई है उसको पढ़ेंगे, इसमें उसको स्टडी करेंगे कि बिजनेस के क्या रिजल्ट्स हम अंडरस्टैंड कर रहे हैं, ठीक है। हमारा जो बिजनेस है वो कैसा है, ठीक है, जजमेंट करते हैं, प्रॉफिटेबिलिटी कैसी है, फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है, ये सब चीज़ों का पता हमें कौन से स्टेप पे लगता है? सिक्स्थ स्टेप पे, जिसका नाम क्या है? Analysing and interpreting. Finally interpretation का काम इसमें करते हैं। इसके बाद आता है आपका सेवन स्टेप, जिसका नाम है कम्युनिकेटिंग। अब आप सब जानते हैं बहुत सारे यूजर्स होते हैं बच्चे जो अकाउंट्स को यूज करते हैं, अकाउंट्स को देखते हैं, ठीक है। तो जितने भी ये इंटरेस्टेड पार्टीज होती है, बेसिकली जो यूजर्स होते हैं ना, उनको क्या बोलते हैं? इंटरेस्टेड पार्टीज, ठीक है। उनको कम्युनिकेट करना मतलब जो एनालाइज किया, जो इंटरप्रेट किया, जो समरीज निकाली है, ये उनको बताना, उनको दिखाना कि ये हमारा बिजनेस है, ठीक है। तो कम्युनिकेट कर रहे हैं, क्या कम्युनिकेट कर रहे हैं? फाइनेंशियल डाटा कम्युनिकेट कर रहे हैं। कम्युनिकेट क्या किया? फाइनेंशियल डाटा बोलेंगे, ठीक है, फाइनेंशियल डाटा कम्युनिकेट किया। So you can say that कि accounting involves communicating the financial data. किसको किया? टू the interested users या इंटरेस्टेड पार्टीज। अब ये कैसे हम कम्युनिकेट करते हैं? आपने नाम सुना होगा, एनुअल रिपोर्ट्स होती हैं कंपनीज की, या जितने भी बिजनेस होते हैं उनकी एनुअल रिपोर्ट्स बनती हैं, ठीक है, ठीक है, पीरियोडिक्स होते हैं। तो ये सब चीज़ों के थ्रू क्या हो रहा है, वो कम्युनिकेट कर रहे हैं। इनको पढ़ के यूजर्स को पता लगेगा बिजनेस का क्या हाल है, बिजनेस को प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, कैसी पोजीशन है बिजनेस की, एग्जैक्ट पता लगता है, ठीक है। तो ये सब करते हैं और ये सब चीज़ें जो सारे स्टेप्स मैंने आपको बताए हैं, सेवन स्टेप्स हैं, तीन मैंने यहाँ लिखे, तीन मैंने यहाँ लिखे, एक मैंने यहाँ लिखे, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हम किसकी कर रहे हैं बच्चे? बिजनेस ट्रांजेक्शन्स की कर रहे हैं, ठीक है। और कैसे कर रहे हैं? In a useful manner. Useful manner की वजह से Accounting को आर्ट बोलते हैं। Accounting is an art, मैं आपको आगे बताऊँगी। Accounting आर्ट है, क्यों है? क्योंकि ये इतने सारे स्टेप्स हैं, इनको बड़े सिस्टमेटिक वे से सीक्वेंस में किया जाता है, परफॉर्म किया जाता है। ये प्रैक्टिकल है बच्चे, थियोरी नहीं है। एक्चुअल में आप थियोरी पढ़ रहे हो लेकिन ये चीजें प्रैक्टिकल हैं। कल को जब आप बड़े हो जाओगे, आप ये सब चीजें प्रैक्टिकली होते हुए देखोगे, then आपको पता लगेगा कि कैसे होता है, फिर आपको याद आएगा कि हम पढ़ा पढ़ते थे ये पहले, है ना। तो इसीलिए इसको बड़े ध्यान से समझो। यूजफुल मैनर का मतलब ही यही है कि बड़े सिस्टमेटिक तरीके से ये सारे स्टेप्स को क्या किया जाता है, परफॉर्म किया जाता है। सो Accounting का बच्चे आपसे कोई मीनिंग पूछे, what do you mean by Accounting, तो क्या बोलोगे? Accounting is a process, okay, of identifying, measuring, recording, classifying, summarizing, analyzing, interpreting and communicating the business transactions, okay, in a useful manner, अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये हो गया आपका छोटा सा मीनिंग कि Accounting बोलते किसको है। I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक है। एक चीज और मैं आपको यहाँ पे क्लियर करना चाहती हूँ। एक क्वेश्चन आता होता है बुक कीपिंग क्या होती है, Accounting क्या होती है, अकाउंटेंसी क्या होती है, ये तीन चीजें आती हैं। एक तो Accounting, एक अकाउंटेंसी, एक और नाम जो बोल रही हूं वो क्या नाम बोला मैंने, बुक कीपिंग। ये तीन नाम आते हैं और इन डिफरेंस भी इनका ना आ जाता है। समटाइम्स वो बोलता है कि बुक कीपिंग और Accounting में क्या डिफरेंस है, अकाउंटेंसी और Accounting में क्या डिफरेंस है, इस तरीके से डिफरेंस आते हैं। तो मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ क्या डिफरेंस है, जो मेन डिफरेंस है मैं आपको वो बता रही हूँ, बड़े ध्यान से सुनना। बुक कीपिंग बड़ा छोटा सा कॉन्सेप्ट है। बुक कीपिंग में बड़े ध्यान से सुनना, अगर मैं ये पहले चार स्टेप्स को लेती हूँ ना, जिसको देखो मैं अभी आपको मार्क करके दिखाती हूँ, पहले फोर स्टेप्स को अगर मैं लेती हूँ, ये देखो ये वाले स्टेप्स, क्लासिफाइंग, ठीक है, रिकॉर्डिंग, मेजरिंग, आइडेंटिफाइंग। अगर मैं ये स्टेप्स लेती हूँ बच्चे, जिनको मैंने मार्क किया, ये वाला, ये तीन स्टेप्स, तो ये क्या बन जाता है, बुक कीपिंग। तो बुक कीपिंग में क्या होता है, आइडेंटिफिकेशन, मेजरमेंट, रिकॉर्डिंग और क्लासिफिकेशन होती है। तो क्लासिफिकेशन तक अगर हम बात करते हैं तो वो प्रोसेस क्या होता है, वो प्रोसेस होता है बुक कीपिंग का। सो हम बोल सकते हैं कि Accounting बड़ा है, क्योंकि Accounting में बहुत सारे स्टेप्स और भी हैं, ठीक है। बुक कीपिंग उसका एक छोटा सा क्या है, पार्ट है। तो Accounting यहाँ से देखो, पहले बुक कीपिंग का काम आ रहा है और जिधर बुक कीपिंग खत्म हो रही है वहां से क्या शुरू हो रहा है, Accounting शुरू हो रहा है, ठीक है ना। और जो बुक कीपिंग वाला काम होता है ना बच्चे, ये जस्ट एक रूटीन टाइप काम होता है। छोटे मोटे जो बुक कीपर्स होते हैं उनको ये काम दिया जाता है। इसके लिए कोई भी स्किल्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि उन्होंने सिर्फ लेजर तक ही बनाना होता है, जनरल लेजर, ये सब चीज़ें बनानी होती हैं। सो ये बड़ा सिंपल काम होता है, ठीक है। कोई भी बंदा लाइक अगर मान लो आपने प्लस टू किया है तो आप भी ये काम कर सकते हो बुक कीपिंग का, बट मैं नहीं चाहती कि आप ये काम करो, छोटा सा काम है, कोई खास चीज़ नहीं है, मतलब इसके लिए कोई खास स्किल्स नहीं चाहिए। लेकिन अगर आपके मन में है कि यार नहीं हमने स्किल्स वाला काम करना है, then आपको Accounting के लिए जाना चाहिए। Accounting में आगे बहुत सारे स्टेप्स हैं, ठीक है। तो अकाउंटेंट जो होता है वो ये सारे स्टेप्स करता है, लेकिन जो बुक कीपर होता है वो क्या करेगा, वो सिर्फ पहले चार स्टेप्स को परफॉर्म करेगा। सो एक चीज याद रखना कि जो Accounting है ये आपकी सेकेंडरी स्टेज है, बुक कीपिंग आपकी प्राइमरी स्टेज है, ठीक है। क्यों प्राइमरी है, पहले देखो ये पहले चार स्टेप्स आ रहे हैं, मैंने क्या बोला, ये बुक कीपिंग में आ रहे हैं, उसके बाद Accounting, तो मतलब पहले क्या आ रहा है, बुक कीपिंग आ रहा है, वो प्राइमरी हो गया, ठीक है, इस तरीके से। फिर आता है अकाउंटेंसी। अकाउंटेंसी की जब बच्चे बात करते हैं, अकाउंटेंसी का मतलब क्या होता है, ये भी, ये भी एक बड़ी चीज है, ठीक है, छोटी चीज नहीं है। जो आप पढ़ रहे हो अकाउंटेंसी है, इसमें आपको ये पता लगता है कि आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मेंटेन कैसे करना है, आपने समराइज कैसे करना है, आपने एनालाइज इंटरप्रिटेशन कैसे करनी है, आपने कम्युनिकेट कैसे करना है। ये जो कैसे का आंसर है ना, ये आपको अकाउंटेंसी में मिलता है। Accounting में मैंने आपको बताया हम ये सब चीजें करते हैं, Accounting में मैंने आपको बताया समराइज करते हैं, लेकिन कैसे करेंगे अकाउंटेंसी बताएगी।
मैंने आपको बताया Accounting में एनालाइज करना है, इंटरप्रिटेशन करनी है, लेकिन कैसे करेंगे अकाउंटेंसी बताएगी। मैंने आपको बोला कम्युनिकेशन करना है, लेकिन कैसे होगा ये भी अकाउंटेंसी बताती है। सो अकाउंटेंसी जो है ये आपको आंसर देती है बच्चे, ठीक है, किस चीज का आंसर देती है कि काम को कैसे करना है। सो अकाउंटेंसी में क्या आ रहा है? Principles, conventions, assumptions, concepts, techniques, ये सारी चीजें इसके अंदर आ रही हैं। अकाउंटेंट को अगर Accounting करनी है उसको पहले अकाउंटेंसी को देखना पड़ेगा, प्रिंसिपल्स देखने पड़ेंगे, क्या अजम्पशंस मान के चल रहे हैं वो देखना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें देखनी पड़ेंगी। तो क्या हम क्या बोल सकते हैं कि इन सबको हम क्या कर रहे हैं, Accounting के प्रोसेस में अप्लाई कर रहे हैं बच्चे, अप्लाई कर रहे हैं ना। ये प्रोसेस पढ़ा आपने, ये सारे पढ़े स्टेप्स, तो इसके अंदर ही अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या बन गया, अकाउंटेंसी बन गया। I hope आपको मतलब समझ में आया होगा, Accounting, book keeping, accountancy, ठीक है।